नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट नई सुभा के इंडिपेंडेंट लिविंग प्रोग्राम के आडियो लर्निंग टिटोरियल्स के साथ मैं हूँ शायान आज हम बनाना सीखेंगे सूप सूप बनाने के लिए जिन अज़्जा के हमें ज़रूरत है उसमें शामिल है तीन टेबल स्पून ओइल इक बड़ी गाजर बारीक कती हुई लेसन वन टी स्पून हरी मिर्च तीन अदद एक बड़ी शिमला मिर्च जूलियन कट एक पव बोनले स्टिकन चनादाना हुआ या फिर श्रेद हुआ वा मीन्स रेशे हुआ वा नमक और काली मिर्च एक टी स्पून सोया सॉस 6 टेबल स्पून चिली सॉस 6 टेबल स्पून सिरका 3 टेबल स्पून और अंडे 2 अदद तरकीब सबसे पहले चिकन को अच्छे तरीके से दो लें फिर एक पतीला लें उसमें 3 टेबल स्पून ओائल डालके लसंग को फ्राई कर लें साथ ही तीन हडी मिर्चें दर्मियान से कट लगाके शामिल करें और एक से दो मिनिट के लिए पकाएं उसके बाद इसमें चिकन शामिल करें और चिकन को भी फ्राई कर लें चिकन फ्राई होने के बाद उसमें उबलावे भुटे के दाने शामिल करें और साथ ही उसमें 5 गलास पानी शामिल करें और अच्छे तरीके से पकाएं यहां तक के पानी 4 गलास रह जाए फिर उसके बाद उसमें 1 टी स्पून काली मिर्च और 1 टी स्पून नमक शामिल करें और अच्छे तरीके से मिक्स करें फिर आदे कप में 6 टेबल स्पून अरारोड अच्छे तरीके से घोल कर सूप में शामिल करें और चम्चा मुसलसल चलाते रहें ताके अरारोड की गुटलियां ना बनें फिर अलग से एक पैन में 2 टेबल स्पून आयल में सबस्यों को लाइट फ्राई करें और सूप में शामिल करें फिर उसमें तमाम सॉसेज एड़ करें आखर में दो अंडों को अच्छे तरीके से फेंट लें और उसको लेयर की सूरत में सूप में शामिल करें और साथ साथ च ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए